नमस्कार, आप सभी को मेरा हर्दिक अभीनंदन, मैं डॉक्टर संजेगर, कंसल्टेंट यूरोलोजिस्ट और अंडरोलोजिस्ट मनेपाल हॉस्पिरल्स गाज़ेबाद आज हम बात करेंगे, इनकंटिनेंस अफ यूरीन, यानि की लीकेज अफ यूरीन, मूतरका रिसाफ, अंचाहा रिसाफ यह वैसे तो किसी भी हुम्र में हो सकती है, जैसे बच्चों में होता है या कुछ शुरू के साल ले कि अपराइबाद आ इन JAY्या हाँ अगर यह चीज बढ़ जाया या साथ साल के बाद भी रहती है तो इसका इलाज करना जरूरी है लेकिन हम आज बात करने जा रहे हैं लेकिन फिशेश रूप से मैं आज बात करने जा रहा हूं और तो मुखे रूप से यह दो तरह से होता है अगर हमारे पेट पे किसी तरह का दबाव पड़े जैसे खांसी से अचानक उठने से पहले तो इसको बोलते हैं अगर हमारे पेट पे किसी तरह का दबाव पड़े जैसे खांसी से अचानक उठने से चीक से या कई बार लेडी जिमिंग करती है तो उसमें कुछ प्रेशर पड़ता है उस दौरान अगर कुछ बूंदे निकल जाया उसको बोलते हैं दोन तरह के फीच्टम सिम्टम होते हैं वह मिक्स्ट यूरी इंकंडिनेस बोलते हैं इसको उर्ज यूरी इंकंडिनेस बहुते हैं और तरह मतलब होता है कि पेशाप की ठेली जब पूंते अभड जाए और पेशाप की अपने अंदर तो जैसे मेने बताया है, मुखह रूप से भात किरने जा रहे हैं, अर्ज उरिन कंडिएंस, और इस्ट्रेस उरिन कंडिएंस की अर्ज यूरिन इंकंडिनेंस अर्जनसी के बाद होता है तो कुछ न कुछ ऐसी प्रिक्रिया होती है जिससे कि पिशाप की थैली जादे संसिटिफ हो जाती है और जरास भी परिशाभ भरने पे या जब urgency होती है तो वो तुरींत ही इतना जोर माड़ जाती है है कि हमें urine लीच कर जाता है ये लीच है जो urine के बार हमारे नहीं होता या वाशून पहोचने थे पहले हमारा लीच हो जाता है पेशाब की थैली क्यों इतनी संसिटे हो जाती है इसकी कई सारे कारण है या तो उसके अंदर लोकल लोकल मतलब थैली के अंदर ही कुछ ऐसी चिंजिस हो रहे हैं उसके अंदर सूजन आ जाए जो जायतर कई बार infection में होती है या कोई और बद्राव हो जाया कोई और बिमारी हो जाया जो पेशाब की थैली की होती है कुछ infections ऐसे होते हैं जिसमें urgency बन जाती है bacterial infection हुआ या कई बार TB का infection होता है या कुछ और जैसे कोई गहांट उसके अंदर हो जाया कोई और चीज हो या कोई irritating चीज पड़ी हो जब infection के बाद में पेशाब की अंदर की सता सूच जाती है जरा सा उसके अंदर पेशाब आएगा तो तुरंथ ही वो जोर मारेगी जोर मारने पे हमें एकदम पेशाब करने की इक्षा होती है और अगर हम वाश रूम तक नहीं पहुंच पाएं इतनी जादे सूजन है या जायतर इस चीज को पकड़ने के लिए जानने के लिए किस कारण से हो रही है हमें कुछ बेसिक इन्वस्टिकेशन करने पड़ते हैं जैसे कि पेशाब की जाँच जिसको यूरीन डूटीन और कल्चर बोलते हैं जरुत पड़ने पे हमें पेशाब का अल्टर साउंड परत इसके साथ में कुछ और चीजे यह जो पेशाब की तहली में बदलाव कर रही हैं अब हम आते हैं इसके इसके इलाज पर अगर किसी इन्फेक्शन के कारण से ऐसा हो रहा है तो हमें सबसे पहले इंफेक्शन को कंट्रोर करना जरूरी है इन्फेक्शन को करने के लिए इक तो उसकी कुछ दवाई आती हैं जो हम अप्रोप्रियेट डूरेशन के लिए देते हैं और ये दूरी ये चीजे खतम हो सकती हैं साथ में, स्म्टोमतिक रिलीव मतलब कि पेशाई की तहली जो जोर मार रही है तेजी से वो कर रही है तो उसको हमें शांत करना है याना कि ब्लैडर सिट्टिव देने होते हैं कुछ दवाई ऐसी हैं जो पेशाब की तहली के अंदर जो यह अचानक से जोर उत्पन होता है उसको रिलैक्स करती है और साथ ही साथ कई बार हमें ऐसे में वो दवाई भी देनी पड़ती है जो पेशाब की तहली की गरदन को रिलैक्स करें और पिशाप आराम से हो, तो अन कॉनबिनेशन को और ये कॉमपिनेशन को किसको कतना देना है, क्या दवाई देनी हैं, ये हरेक पे हमें पेशन को देखके उसकी जांचों को देंके, तब हम दिया जाता है, तो इस तने जैसे ये urge incontinence का ज़ाते हैं, जाते तर केसी में घाल क सकते हैं बेसिक जो कॉस है उसका चाहें वो इन्फेक्षिन है पत्री है या कोई और बीमारी है उसको दूर करेंगे साथ में दबाईए देंगे तो यह ठीक हो जाता है अब हम बात करते हैं stress urinary incontinence की, stress urinary incontinence कई बार ladies में बहुत कमन होती है multiple deliveries के बात में, क्यों ऐसा होता है, जो इसमें 2-3 चीज़ होती है, जब delivery होती है normal deliveries के बात में, जो अंदर का musculature होता है, muscles होती है, pelvic musculature होता है, वो weak पढ़ जाता है, उसका बहार से support कम हो जाता है, बहार अगर प्रिशाब की थैली या उसकी जो नली होती है, उसको जो compress करने का system है, वो weak हो जाता है, तो जरा सा भी पेट पर जोर पढ़ेगा, तो वो urine leak कर सकता है, दूसरी बात क्या होती है, कई बार एक angle का बदला हो जाता है, वो angle क्या है, प्रिशाब की थैली और जो उसका ब पढ़ सकता है, जैसे कि खासी करने पढ़ सकता है, किसी को chronic constipation है, कप्च की शिकायत है, तो वो भी जोर लगाएगा, तब हो जाएगा ऐसा, अगर जादे weakness आ गई है मसल्स की, तो अचाना की विस्सर से उठने पर, कुर्सी से उठने पर, या जिमिंग करने पर, इन सब मे और यूरीन लीक कर जाए, तो इसको हम हाई grade बहते हैं, यानि कि severe urine incontinence है, stress incontinence, अब stress incontinence कैसे दूर करा जाए, शुरू शुरू में दवाईयों का रोल है, लेकिन वो बिल्कुल शुरू आपकी बिमारी में है, जबकि grade 1 incontinence होती है, उसमें हम कुछ दवाईय देते हैं, जो बहार के muscles को, pelvic muscles को कुछ strength दे, तो वो दवाईय शुरू में काम करती है, लेकिन ये दवाईय लंबे टाइम तक खाने की ज़रूद पढ़ सकती है, और अगर ये दिक्कत बढ़ गई है, नहीं ठीक हो पारी, तब क्या किया जाए, तब हमें कुछ surgical option, surgery करनी पढ़ती है, surgery कई सारी चीजे हैं, जो इसमें surgical treatment में आती है, मुखे रूप से मैं आज एक शीच बताना चाहूँगा, वो है tape surgery, tape surgery का मतलब होता है, कुछ हम ऐसा sling लगा है, जिससे कि हम पेशाप की थैली और वो जो नली है, उसका जो angle है, उस angle को बिगड गया था, उसको वापीस से ठ भी पेट का pressure पड़ेगा, तो वो angle बन जाएगा, या angle ऐसा नहीं होगा कि वो सीधा है और urine लीक कर जाए, इस surgery को हम trans operator tape surgery बोलते हैं, एक और होती है, trans vaginal tape होती है, कुछ और slings है, जो pubo vaginal slings, या कई और technique है, जो हम पेट के रास्ते से भी कर सकते हैं, मैंने जैसे sling का बता और बहुत ही minimally invasive surgery है, पेशन्ट डे केर में या जाए से जाए एक दिन में हम discharge कर देते हैं, और आगे case के response बहुत अच्छे है, तो अब समझने की बात यह है कि कभी भी किसी को भी तकलीफ हो, तकलीफ से मतलब कि leakage of urine हो, असामानने रूप से या अंचाही रूप से, तो हमे सही टाइम पे या initial stage में अपने डॉक्टर से consult कर लेंगे, तो और बिमारी को पता बढ़ जाएगा कि किस वज़े से हो रही है, कोई अगर इसके अंदर कुछ इंफेक्शन है, या कोई और कारण है, तो उसका इलाज हो जाएगा, लेकिन अगर कोई muscles weakness की बात है, एंगल चे की बिमारी से, अंचाहे मूत्री साब से, यूरिनी इंकंटिनेंस से ग्रसित है, तो वो तुरंत ही अपने नजदी की डॉक्टर यूरोलोजिस से संपर करें और अपना इलाज कराए, थन्यवाद